ये हमारे महेंद्र सिंह जी अब हमें बताएंगे कि इंजन की सर्विसिंग कब होगी और उसको सर्विसिंग करने के टाइम पे आपको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
सर इंजन जो आप की बार जे एस सिक्स आ रहे हैं, इनमें लगभग अठारह लीटर के समथिंग तेल आ रहा है। जो पहले इंजन थे नौ लीटर का आता था, उसके बाद ग्यारह का आया, फिर बारह का आया। और जैसे ज़्यादा तेल होने के कारण जो पचास घंटे की इसकी चेकअप है होती है, उसके बाद हर पाँच सौ घंटे के बाद इसका ऑयल चेंज होता है।
इंजन ऑयल चेंज करने के टाइम पे फ़िल्टर वो भी बदलने चाहिए, कौन से कौन से फ़िल्टर बदलने चाहिए, या जैसे कि हम लोग जान ही रहे हैं कोई नई चीज़ लेते हैं तो पहली जो गारंटी रहती है वो कंपनी अशोक लेलैंड की तरफ से या आइसर का इंजन लगता है तो आइसर की तरफ से, या किर्लोस्कर का इंजन लगता है उसकी तरफ से रहती है। तो वो क्या ये जो साथ में सामान लगता है ऑयल फिल्टर, ये उन्हीं से बदलाना चाहिए या नहीं?
नहीं सर, ज़रूर जो कंपनी की चीज़ है, लेकिन अपने आप नहीं चेंज करने, कंपनी वाले अपनी खुद वारंटी देकर उसको चेंज करते हैं, आई चेक भी करते हैं। ज़्यादातर तो अपन कंपनी से ही रिमाइंडिंग कर रहे हैं। और कई बार ऐसा होता है कि अपने को कंपनी के वहाँ पहुँच नहीं पाते, तो उसमें फिल्टर मुगलैल का और दोनों डीजल के ये साथ ही चेंज करने चाहिए सर। एयर फिल्टर हर उसको सात आठ घंटे कारण साफ़ करना चाहिए, क्योंकि ये कंबाइन का इंजन है जो डस्ट में ही चलता है।
अगर ये अब आपको बताएंगे कि जब आपने कंबाइन खरीद ली, खरीदने के बाद आप रोड पे चढ़ गए और घर पे पहुंचने तक आपको क्या क्या मेन विशेषताओं का ध्यान रखना पड़ेगा।
सर जैसे कंबाइन यहाँ से लेकर जाते समय सबसे पहले तो आपको व्हील पहियों का ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ से दस बीस किलोमीटर निकलने के बाद सब नट बोल्ट टाइट कीजिए। उसके बाद आ जाती है गियर बॉक्स की। गियर बॉक्स में देखिए कि कोई दस बीस किलोमीटर चलने के बाद कोई नट बोल्ट ढीला तो नहीं, उसमें ऑयल वगैरह तो निकल रहा। अगर कोई ऐसा लग रहा है तो उसको टाइट कीजिए। और एक्सल वगैरह के लॉक वगैरह चेक कीजिए। दस पंद्रह किलोमीटर निकलने के बाद उसके बाद फिर रेगुलर चल सकते हो आप। इंजन का जैसे तेल वगैरह है उसको एक बार चेक कीजिए, क्योंकि कंपनी में कई बार कोई नट बोल्ट ढीला रह सकता है, उसकी चेकअप कीजिए। और ज़्यादातर के बेल्ट है ज़्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए, हाई लगने के उपरांत कई बार टाइट होने के बाद टूट जाती है, या कोई किसी तरह लाइन आउट होने का कोई घिसाव तो नहीं कर रही, वो चेक करना चाहिए।
अच्छा, कुछ फोरमैन क्या करते हैं कि घर के जाने के टाइम पे क्लच की पुली, जो हम लोग मेन क्या है कि कंबाइन में जैसे आप जान ही रहे हैं कि चार गियर वाला गियर लगता ही है या पांच गियर वाला लगता है, तो उसमें भी क्लच वाली पुली को चेंज कर देते हैं।
जी जी
तो वो कौन सी साइज़ की पुली डालनी चाहिए, उसके साथ में कौन सी बेल्ट ही चलेगी या कौन सी बेल्ट आपको एक्स्ट्रा लेके स्पेयर लेके चलना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आप हमें बता सकते हैं।
वो ऐसा सर ज़्यादातर तो गियर के ऊपर डिपेंड रहता है, जैसे तीन गियर का जी डी आर गियर है और जो रोड की पुली है वो लगभग ग्यारह इंच के लगभग होनी चाहिए, इससे छोटी नहीं डालनी चाहिए। असली महीने में तो तेरह इंच की चलती है, इसमें बारह या तेरह रोड के लगभग चली है। और फिर
नहीं, ग्यारह इंच से मैं आपको इसलिए बात काट रहा हूँ क्योंकि ग्यारह इंच से छोटी क्यों नहीं करनी चाहिए?
वो क्या है, इंजन के आर पी एम कम हो जाते हैं और ये हाइड्रोलिक सिस्टम होने के कारण पीछे से इसका एक्सल घूमता है ना, और ट्रैक्टर वगैरह का जो एक्सल आगे से घूमने के कारण वो मूवमेंट कर लेता है, ये पीछे घूमने के कारण एक बार इंजन के आर पी एम कम हो जाते हैं और हाइड्रोलिक उतना पावर नहीं मारता और मशीन ज़्यादा भाग लेती है। कई बार क्या है खेतानों या इधर उधर जाने की समस्या रह जाती है, और अगर ज़्यादा होगी तो इंजन के आर पी एम भी ज़्यादा बड़े होंगे तो कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं रहती।
अच्छा अच्छा कुछ किसान भाई जो है यहाँ से जब कंबाइन लेके जाते हैं तो उनको रास्ते में कौन कौन सी बेल्ट एक्स्ट्रा खरीदनी चाहिए या स्पेयर खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंबाइन के बारे में नॉलेज नहीं है। तो अगर उनको अगर एक्स्ट्रा खरीदना चाहिए सामान तो तो क्या क्या खरीदना चाहिए और उसको खरीदने का क्या मेन पर्पज ही है।
ज़्यादातर तो जैसे रोड पे गाड़ी चल रही है सर, रोड पे चलने के लिए एक तो इकतीस पचहत्तर की बेल्ट ज़्यादा खरीदनी चाहिए और ग्रीस बढ़िया क्वालिटी का, क्योंकि जो इसके बैरिंग वगैरह है वो हाई स्पीड के रहते हैं रोड पे चलने के लिए, और थोड़ा बहुत मुगलैल इंजन के लिए भी रखना चाहिए। ज़्यादातर तो मान के चलिए भी अपने को ग्रीस, बेल्ट इकतीस पचहत्तर यही ज़्यादातर रखनी चाहिए।
देखिए कुछ आ, कई बार क्या होता है जब हम लोग रोड के ऊपर चढ़ते हैं तो कोई अगर इलेक्ट्रॉनिक बल्ब फ्यूज हो जाए या मेन क्या है कि कोई वायरिंग तार शॉर्ट होने की वजह से हो जाए, तो उस समय पे क्या किया जाएगा?
सर ज़्यादातर तो ऐसा होता है कि इस पे गाड़ी पे लाइटों ज़्यादा लगी होती है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं रहती। अगर फिर भी ऐसी कोई लगती है तो एक दो बल्ब तो एक्स्ट्रा ज़रूर रखने चाहिए।